बिस्मिल्लाइ रहुआ निरहीम देखती आंकों सुनते कानों मेरी तरोसे असलाम अलेकम जब अचानक से महमान आते तो कुछ समझ में ना आए तो ये मेरे वाली रैस्पी बनाएं और इंजवाई करें ये मेरे पास आता किलो अलुए उबले हुए मैश की हुए बिल्कुल बरीक मैश की हुए इसके अंदर कुछ मसाले शामल करेंगे ये बुना हुआ कोटा हुआ जीरा है एक चमच काली मरच पिसी हुई एक चोटा चमच दनिया पिसा हुआ एक चोटा चमच नमक हस्पेजाई का तान फ्लार शामल करेंगे दो बड़े चमच इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं अगर आपको लगे के डोग थोड़ी से नरम है तो कान फ्लार और शामल कर सकते हैं जैसा को मुझे लग रहा है ये नरम है मैं एक चमच और कान फ्लार का शामल करेंगे तो हमारी त्यार हो गी है इस तरह सखसी अब हाथों को आई लगा लेते हैं थोड़ा सा इस तरह और इसको उठाते हैं इस तरह गोल सा बनाते हैं और इस तरह टिकी बना आके और इसके अंदर सुराख कर लेते हैं त्यार कर लेते हैं यह हमने इस तरह त्यार कर लिया है अब हम इनको फ्राइ करते हैं तेल हमारा गरम है बिस्मिल्ला रहान रहीं अब इनकी साइड चेन करते हैं इस तरह दोनों साइडों से गोल्डन करके आम निकाल लेंगे दोनों साइड से गोल्डन हो चुके हैं अब हम इनको निकाल लेते हैं यह हमारे जटपट अलू के डॉनल्ड ट्यार हो गए हैं इसको चाय के साथ कैचप के साथ खाएं यह बहुत मज़दार हैं अगर मेरी वीडियो आपको पसांद आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि कैसी लगी वीडियो लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें जहां रहें पूश रहें मनसते रहें मुस्कुराते रहें अल्ला हाफिज झाते हैं